गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं Kanchan Pareek M D M C A कक्षा चार में आपका स्वागत करती हूँ। कल हमने पार्ट तीन शुरू किया था, जिसका शीर्षक था शिकारी की ममता। ममता यानी कि शिकारी का जो प्यार होता है अपने बच्चों के लिए, उसके बारे में बताया था। हमने पढ़ा था, एक शिकारी था, वो जंगल में बहुत देर इधर उधर घूमता रहा, लेकिन उसे कोई भी शिकार नहीं मिला। तभी उसने देखा कि एक छोटा सा हिरण का बच्चा, जिसे हिरनौटा कहते हैं, वो दिखाई दिया और वो बहुत सुंदर था, उसकी आँखें बहुत बड़ी बड़ी थीं और वो जंगल में घास चर रहा था। शिकारी ने उसे पकड़ लिया और पकड़कर उसने अपने मन में सोचा कि मैं इसे मारूँगा नहीं और अब हम कल ने हमने यहाँ तक पढ़ा था, आज हम से इसे आगे पढ़ना शुरू करते हैं। और अपने बच्चों को उपहार के रूप में दूँगा, वे इसे पालेंगे और इसके साथ खेलेंगे। शिकारी ने कहा, मैं इसे ले जाऊँगा और अपने बच्चों को दूँगा और मेरे बच्चे इसे इनको बड़ा करेंगे, इसके साथ और इसके साथ दिन रात खेला करेंगे। उसने हिरनौटे को घोड़े की पीठ पर रख लिया, फिर वह अपने घर की तरफ़ चल पड़ा। उसने हिरनौटे का जो छोटा था बच्चा हिरनौटा, उसको घोड़े की पीठ पर रख लिया और अपने घर की तरफ़ चला। रास्ते में शिकारी सोचता जा रहा था, आहा, मेरे बच्चे इस हिरनौटे को देखकर मोहित हो जाएँगे, उन्हें प्रसन्न देखकर मुझे भी खुशी मिलेगी। अपने बच्चों की प्रसन्नता देखने के लिए वह उत्सुक हो उठा। जो रास्ते में शिकारी जा रहा था ना, वो मन में सोचता जा रहा था कि जब मैं घर जाऊँगा, मेरे बच्चे इस छोटे से हिरण को देखेंगे तो वो बड़े खुश हो जाएँगे और इसकी सुंदरता पर दे, सुंदरता देखने लायक है, इसलिए जब वो खुश होंगे तो उन्हें देखकर मुझे भी बहुत खुशी मिलेगी। जैसे सारे बच्चे खुश होते हैं तो उनको देखकर उनके मम्मी पापा भी खुश होते हैं ना, वैसे उसने शिकारी ने सोचा मैं भी बहुत अपने बच्चों को खुश देखना चाहता हूँ। तेज चलो, यह कहकर शिकारी ने घोड़े की गति तेज कर दी। घोड़ा सरपट भागने लगा। तभी शिकारी को पीछे से तेज कदमों की आहट सुनाई दी। अब शिकारी ने क्या किया, मन में सोचकर अपने घोड़े से कहा तेज चलो, और उसने घोड़े की जो चाल थी वो तेज कर ली। सर घोड़ा सरपट भागने लगा, मतलब घोड़ा बहुत तेज भागने लगा। तभी शिकारी को लगा जैसे मेरे पीछे कोई आ रहा है, और क्योंकि उसे उसके पैरों की आवाज सुनाई दे रही थी। मेरे शिकार, कोई शिकार मेरे जाल में फंसने जा रहा है क्या, यह सोचकर शिकारी ने पीछे मुड़कर देखा। तभी उसे एक हिरन दिखाई पड़ा जो दौड़ता हुआ उसके पीछे पीछे चला आ रहा था। उसने सोचा, जैसे उसे कदमों की आहट सुनाई दी ना, उसने सोचा कि क्या और कोई शिकार मेरे जाल में फंस गया। उसने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा तो उसे एक हिरन दिखाई दिया जो उसके पीछे तेज भागता भागता आ रहा था। तब शिकारी ने मन में सोचा, क्या मैं इस पर तीर चलाऊं? एक क्षण के लिए शिकारी के मन में यह विचार आया, लेकिन शिकारी को शीघ्र घर पहुँचने की तत्परता थी। वह अपने बच्चों की प्रसन्नता देखने को उत्सुक थी। वह शाम ढलते ढलते घर पहुँच जाना चाहता था, इसलिए उसने हिरन पर तीर चलाने का विचार त्याग दिया। वह अपने घर की तरफ़ ही बढ़ने लगा। तो उसने सोचा कि क्या मैं इसके हिरण के ऊपर तीर चलाऊं, लेकिन उसने कहा नहीं, मैं इसके ऊपर तीर नहीं चलाऊँगा, मैं जल्दी से जल्दी अपने घर पहुंचूं और अपने बच्चों को ये उपहार दे के उनकी खुशी देखने के लिए चाहता हूँ। इसलिए उसने सोचा कि नहीं, मैं इसको नहीं मारूँगा और मैं अपने घर की तरफ़ जाऊँगा। वह कुछ ही दूर आगे बढ़ा था कि फिर उसे किसी जानवर के आने की आहट पुनः सुनाई दी। जैसे ही वो थोड़ी दूर आगे बढ़ा ना कि जानवर की आहट होता है, आवाज, पैरों की आवाज वापस सुनाई दी। शिकारी ने पलटकर पीछे की ओर देखा। उसने देखा कि वही हिरन उसका पीछा कर रहा है। उसने जैसे पीछे देखा तो उसको देखा वो जो हिरन था वो वापस उसके पीछे आ रहा था, लेकिन उसके उसने समीप से देखा तो पाया कि वह हिरन नहीं हिरनी है। जैसे ही वो पीछे देखा ना, उसने लगा कि ये तो हिरन नहीं है, कोई हिरनी है। हिरनी भयभीत नहीं थी, वह निडर होकर पीछे पीछे चली आ रही थी। उसने देखा जो हिरनी थी ना, वो शिकारी को देखकर डरनी थी, डरी नहीं थी, वह बिल्कुल निडर होकर यानी कि बिना डरे उसके पीछे पीछे आ रही थी। शिकारी को आश्चर्य हुआ कि हिरनी उसका पीछा क्यों कर रही है। शिकारी बड़ा हैरान हुआ कि मुझे देखकर तो सारे जानवर भाग जाते हैं और ये हिरनी है जो मेरा पीछा क्यों कर रही है। शिकारी ने घोड़े की लगाम थाम ली, घोड़ा रुक गया। जब शिकारी ने क्या किया, जो घोड़े की लगाम थी उसको कस के पकड़ा, पकड़ते ही वो घोड़ा रुक गया। घोड़े को रुकता देख हिरनी भी ठिठक गई। जैसे ही वो घोड़ा रुका ना, वैसे के साथ ही उसी के साथ वो जो हिरनी थी वो भी वहीं रुक गई। वह धीरे धीरे शिकारी के समीप आ गई। फिर वो जो हिरनी थी वो धीरे धीरे चलती हुई शिकारी के पास आ गई। वह अपनी बड़ी बड़ी आँखों से अपने हिरनौटे को एकटक देखे जा रही थी।
जैसे ही वो शिकारी के पास में आई ना, तब शिकारी ने देखा कि जो हिरनी थी, वो अपनी बड़ी बड़ी आँखों से वो जो हिरण का बच्चा था ना, छोटा सा, उसकी तरफ़ एक टक देखे जा रही थी, यानी कि लगातार बिना पलकें झपकाए देखे जा रही थी। चलिए आज हम इतना ही पाठ पढ़ेंगे। अब मैं आपको करने के लिए कुछ अभ्यास देती हूँ। आप इस अभ्यास को करना और जो पाठ पढ़ा है उसे, उस कहानी को याद करने की कोशिश करना। ये आपका होमवर्क है।